नमस्कार दोस्तों, मैं ओम प्रकाश अवसर। इस वक्त हैं हम राजस्थान में और राजस्थान में जोधपुर जा रहे हैं हम और जोधपुर जाकर आपको दिखाएँगे मंडोर गार्डन, जो कभी मारवाड़ की राजधानी रही है। और वो मंडोर गार्डन पे हम पूरा मंडोर गार्डन कवर करके आपको दिखाएँगे और वहाँ जो महल है, संग्रहालय है, मंदिर है, वो तमाम चीज़ें हम आपको दिखाने जा रहे हैं। और इस सफ़र पे हम बात करें तो हमारे साथ है ये ड्राइव कर रहे हैं मेरा भाई है विकी, और ये लता लता है और दिव्यांशु और प्रिंसी और ये पीछे लक्की। तो चलिए हम आपको दिखवा दिखाते हैं जो मारवाड़ की पुरानी राजधानी रही है मंडोर, वहाँ तक चलते हैं। तो चलिए हमारे साथ इस सफ़र पे चलते हैं मंडोर तक हम लोग। हाँ, हम इंटर कर रहे हैं मंडोर उद्यान पे जोधपुर के। जोधपुर शहर में रेलवे स्टेशन से 9 किलोमीटर की दूरी पर मंडोर स्थित है। मंडोर के इतिहास की बात करें तो मंडोर का प्राचीन नाम मांडवपुर था। यह पुराने समय में मारवाड़ की राजधानी हुआ करती थी। राव जोधा ने मंडोर को असुरक्षित मानकर सुरक्षा के लिहाज से चिड़ियाकूट पर्वत पर मेहरानगढ़ किले का निर्माण कर अपने नाम से जोधपुर को बसाया था तथा इसे मारवाड़ की राजधानी बनाया। मेहरानगढ़ किले के वीडियो आप हमारे पिछले सीरीज पर देख चुके हैं। ये गेट है और ऊपर देखिए गेट का, ये गेट का ऊपर का हिस्सा है, ये ऊपर के गेट का हिस्सा है। और इसके बाद मैं सामने का हिस्सा आपको दिखाता हूँ।
यहाँ से लेना,
ये ये ज़बरदस्त पॉइंट है।
यहाँ पे चढ़ जाओ, ऊपर भी आएगा इससे।
ये मंडोर उद्यान है और यहाँ से ज़बरदस्त नज़ारे हैं। वर्तमान में मंडोर दुर्ग के भग्नावशेष ही बाकी हैं, जो बौद्ध स्थापत्य शैली के आधार पर बना हुआ है। इस दुर्ग में बड़े-बड़े प्रस्तरों को बिना किसी मसाले के सहायता से जोड़ा गया था। मंडोर परिहार राजाओं का गढ़ था। सैकड़ों सालों तक यहाँ से परिहार राजाओं ने संपूर्ण मारवाड़ पर अपना राज किया। सन तेरह सौ पंचानवे में चुंडाजी राठौड़ की शादी परिहार राजकुमारी से होने पर मंडोर उन्हें दहेज में मिला। तब से परिहार राजाओं की इस प्राचीन राजधानी पर राठौड़ शासकों का राज हो गया। मंडोर मारवाड़ की पुरानी राजधानी रही है।
कुछ अलग ही लेवल का है।
हाँ?
ब्रह्मा विष्णु महेश वाला है
हाँ देखते हैं ना अंदर जाके।
वो भी रावण।
अलग अलग रावण है ना।
गोगा।
रावण नहीं है सब अलग अलग यहाँ के लोकल नहीं देवता है।
लोकल है।
लोकल देव हैं।
गोगा जी है जैसे अलग अलग है ना जो यहाँ के वो है।
अच्छा। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं देवी देवताओं और राजा महाराजाओं की उन बेहतरीन मूर्तियों को जो किले में दिखाई देती हैं। बड़ी खूबसूरती के साथ इन मूर्तियों को बनाया गया है। और ये जलंधर नाथ जी हैं जो सामने आप देख रहे हैं। ओके, और ये सबसे पहले में गणेश जी की प्रतिमा है और इधर तमाम प्रतिमाएँ हैं। ये महादेव जी हैं, ऊपर लिखा है महादेव जी, ये देखिए महादेव जी हैं और नंदी भी है इसमें। संगमरमर की प्रतिमा है ये लग रहा है। पत्थरों को काट के बनाया गया है, फिर कलर किया गया है। ये कृष्ण जी है,
हाँ वही है पत्थरों को काट के बनाए हैं।
पत्थरों को काट के बनाया गया है, फिर कलर किया गया है। और ये रामचंद्र जी हैं, आ, लेकिन यहाँ रामचंद्र जी मूंछ वाले हैं।
रामचंद्र जी।
आ, मूंछ है रामचंद्र जी का। ये हाँ, ये ये मैं पहली बार देख रहा हूँ कि रामचंद्र जी कहीं मूंछ वाले हैं।
राजस्थानी कल्चर को शो करता है।
आ, ये देखने को नहीं मिलता है और ये पहली दफ़ा मेरे को देखने को मिल रहा है।
राजस्थानी कल्चर के कारण।
राजस्थानी कल्चर के कारण है। अब वो जाको रही भावना जैसी, प्रभु मूरत देखी तैसी वाली बात है। और ये सूर्य जी हैं, घोड़े पे सवार हैं। अच्छी कलाकारी है, अच्छी कलाकृति है ये। और ये ब्रह्मा जी हैं, ठीक है, इधर ब्रह्मा जी हैं। और बेमाता का मंदिर, विधाता मंदिर ये है। और इधर जो वंश होंगे राजाओं के, उनके हैं। और ये भी बड़ा अच्छा चित्र है, जैसे मैं दूर से दिखाऊँगा तो आप देख पाएँगे। ये है मेहा जी, मेहो जी, ऊपर लिखा है, देख रहे हैं मेहो जी।
मैं हूँ। आला ओ वही समझ हाँ
हाँ हाँ हाँ, ऐसे इसीलिए चेंज हो जाता है। और ये है गोगा जी, ठीक है, भाले के साथ है, ऊपर भी दिखाता है। लगता है भाला यहाँ फेवरेट हथियार के तौर पे, अस्त्र के तौर पे इस्तेमाल होता था, तो सभी के पास भाला है। और ये हैं हड़बू जी, ऊपर देख रहे हैं हड़बू जी हैं, ठीक है। और आगे चलते हैं, ये है रामदेव जी, ऊपर रामदेव है, ये ये रामदेव जी हैं। अभी बहुत कुछ बाकी है गार्डन पे दिखाने को। और ये बाबूजी,
बाबू।
और ये मल्लीनाथ जी हैं। ये
यहाँ से लेने पे अच्छा आता है यार।
हाँ यहाँ दूर से लें।
क्योंकि ऊपर से नीचे दिखाने में ना वो वो नहीं दिखता है इस तरह से।
नहीं, फिर भी ऊपर नहीं आएगा। ये है गोसाई जी, ठीक है, और आगे चलते हैं। ये महिषासुर मर्दनी है,
अरे वाह क्या
बहुत अच्छी प्रतिमा है। और ये चामुंडा जी हैं, और ये लोग खड़े हैं इनके आगे। मास्क भी है, हाँ मास्क उल्टा है लेकिन सीधा कर लो। और ये सामने मंदिर देख रहे हैं आप, वहाँ तक चलेंगे हम लोग, लेकिन अभी देखते हैं कि ऊपर कैसे पहुँचा जा सकता है, वो रास्ता तलाशते हैं।
हाँ यार।
ठीक है, फिर मंदिर तक चलेंगे, मंदिर तक चलेंगे।
मंदिर तो दिख ही जाएगा।
ये संग्रहालय है, ये संग्रहालय है ना, संग्रहालय देखते हैं खुला है कि बंद है।
इधर से ही जाते हैं।
इधर मंदिर है,
पगड़ी इसमें पहनना रही यार।
हाँ बेचाते हो तो।
बेटा।
ये भैरवनाथ जी का मंदिर है, बहुत सुंदर मंदिर है, बहुत सुंदर मंदिर है।
काल भैरव।
काल भैरव पे गणेश जी हैं, इधर भैरव जी हैं और इधर काल भैरव जी हैं। बहुत अच्छी मंदिर है। दोस्तों, वीडियो की लंबाई अधिक होने के कारण इस किले के बाकी हिस्से और जैन मंदिर, वैष्णव मंदिर, संग्रहालय के दृश्य आपको आने वाले वीडियो पर देखने को मिलेगा। इसलिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें और आने वाला वीडियो ज़रूर देखें। धन्यवाद। मैं ओम प्रकाश अवसर।